नमस्कार दोस्तों, RO TECHNICAL XPERTS में मैं अरुण भारद्वाज आपका स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, मेरे पास आप ये एक RO का booster pump देख रहे हैं। अगर आप एक कोई ऐसा पंप देख रहे हैं जो कि 1500, 1800 या 2000 टीडीएस तक फर्स्ट क्लास चले। अब फर्स्ट क्लास पंप हम किसे कहेंगे? तीन चार क्वालिटीज़ हमें देखनी पड़ती है पंप के अंदर, जैसे कि हम बोल सकते हैं कि हाँ जी ये पंप फर्स्ट क्लास है। सबसे पहले तो हमें ये देखना होता है कि जिस टीडीएस के लिए हमें पंप चाहिए उतनी टीडीएस पे जो पंप हम ले रहे हैं वो कामयाब होगा या नहीं होगा। तो इस पंप की खास बात यह है, ये जो पंप आप देख रहे हैं ये 1500, 1800, 2000 टीडीएस तक आप इसे एसएमपीएस के साथ ऑपरेट कीजिए, फर्स्ट क्लास प्रेशर देगा। फर्स्ट क्लास मतलब प्रेशर इस पंप का ज़बरदस्त है। पहली बात ये हुई, इस पंप का प्रेशर फर्स्ट क्लास है। दूसरी बात, अब प्रेशर तो दे रहा है ये पंप, लेकिन क्या उसकी लाइफ भी बढ़िया रहेगी? जी हाँ, बिल्कुल इसकी लाइफ बढ़िया रहती है। अगर आप इस पंप को 1500 टीडीएस पे लगाते हैं और किसी ऐसी जगह पर लगाते हैं जहां की RO यूज़ करने वाले परिवार में चार मेंबर हैं, तो इस पंप की जो हम इतने सालों से ये पंप यूज़ कर रहे हैं, इस पंप की जो एवरेज लाइफ अगर मैं आपको बताऊं तो चार साल से पाँच साल तक ये पंप कहीं नहीं जाता है, फर्स्ट क्लास चलता है, बशर्ते कि इसे प्रॉपर सप्लाई मिलती रही एसएमपीएस के थ्रू, और जो इसमें पानी सप्लाई जा रही है वो अच्छे से RO की सर्विस वगैरह होती रहे, इसमें डस्ट वाला पानी इस पंप में ना जाए। तो बात हुई फिर इसकी लाइफ की, चार साल से पाँच साल इसकी लाइफ कम से कम मान के चलिए। अब दूसरी बात ये आ जाती है, इसका प्रेशर भी बढ़िया है, इसकी लाइफ भी बढ़िया है। अब इसका प्राइस क्या है? तो सबसे बड़ी बात ये भी आ जाती है, ठीक है आपने पंप का प्रेशर तो बता दिया और पंप की लाइफ भी बता दी, तो भाई इसकी प्राइस क्या है? तो प्राइस बिल्कुल जेन्युइन प्राइस है, बहुत रीजनेबल रेट में मिलता है। सबसे बड़ी बात तो ये आती है कि अगर हम दूसरे पंप के साथ इस पंप को कंपेयर करें, अब क्यों भी हम भी 18-20 साल से RO लाइन में हैं और हमने हज़ारों टाइप के पंप देखे हैं, हज़ारों नहीं तो पाँच सात सौ कंपनियां RO के पंप बना ही रही हैं जी, ये पंप आ रहा है, वो पंप आ रहा है, ये पंप आ रहा है, ये ब्रांड वो आ रहा है। लेकिन अपना भरोसा और पंप हमने यूज़ किए हैं, लेकिन लास्ट में अगर सारा कैलकुलेशन करें तो हमारी जो निगाह इसी पंप पे आके टिकती है कि ये पंप ही हम सबसे पहले प्रायोरिटी पे यही पंप हम लगाना चाहेंगे और किसी ब्रांड की तरफ हम ये पंप देखते नहीं हैं, क्योंकि इसकी लाइफ ज़्यादा है, प्रेशर बढ़िया है, दूसरी बात प्राइस रीजनेबल रहती है। और दूसरी बात, कभी अगर ये पंप में दिक्कत आ जाती है तो दूसरे पंप हमने कई देखे हैं कि उसका अगर हमें रिपेयरिंग करना पड़े तो कई पंप रिपेयरिंग नहीं होते, लेकिन ये पंप अगर कभी रिपेयर करना पड़ जाए तो इजीली रिपेयर भी हो जाता है, और रिपेयर भी नहीं होता अगर हेड में दिक्कत आती है तो इसका हेड इजीली चेंज हो जाता है, मार्केट में इसका हेड इजीली अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, अब बात करें कि भाई ये ब्रांड कौन सा है, तो मैं आपको ब्रांड दिखाता हूँ। ब्रांड जो ये रहने वाला है, ये वैसे हम एक आरओ असेंबल करना है नेक्सस कैबिनेट में तो इस पर तो ये क्योंकि पूरे स्टिकर का सेट आता है तो उसके अकॉर्डिंग हमने इसमें नेक्सस का स्टिकर लगाया। एग्जैक्टली ये पंप नेक्सस का नहीं है, ये पंप जो है grand forest black head pump है। ग्रैंड फॉरेस्ट में है पंप है, फ़र्स्ट क्लास पंप है, ग्रैंड फॉरेस्ट 75 gpd का ये पंप है। ब्लैक हेड में पंप आता है, एक इसमें वाइट है, वाइट हेड पंप आता है। इसमें सभी टाइप के पंप्स वगैरह आते हैं, 75 gpd, 100, 150 तक पंप इसके domestic RO के लिए आते हैं। अगर आप ये पंप लगाना चाहते हैं और कोई ऐसा बढ़िया पंप ढूंढ रहे हैं तो कहीं और देखने की ज़रूरत नहीं है, आप ये पंप बेधड़क होके बिना किसी टेंशन के आप लगा सकते हैं। तो बस पंप के ऊपर, क्योंकि कई बार आपके कमेंट आए हैं, आप लोगों ने पूछा है कि कोई बढ़िया सा पंप सजेस्ट कीजिए कि जी पंप हमने कई लगाए हैं जिसमें कि प्रेशर कई बार जल्दी ख़त्म हो जाता है या उसकी लाइफ ज़्यादा नहीं रहती, तो आप मेरे कहने पे एक बार ये पंप लगा के देखो और दोबारा आपने यही पंप अगर आप आरओ का काम करते हैं तो दोबारा यही पंप आप ना माने तो आप मेरे को बोल दीजिएगा। बस इतना ही कहना चाहूँगा आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि ये मेरी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई और ऐसी ही वीडियो अगर आप चाहते हैं कि आपको मिलते रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा ना। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, ऑल पर प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching.